अजीब जॉब ओफर एडल्ड वीडियो देखने के हर घंटे मिलेंगे 1500 रुपए दो दिन में 31,000 आवेदन आ गए हर कोई चाहता है कि उसे ऐसी नौकली मिले जिसमें काम कम और पैसा ज्यादा हो कुछ ऐसा ही एक अजीब ओफर एक कमपनी दे रही है खास बात ये है कि ये कमपनी अपने करमचारियों को एडल्ड वीडियो देखने का काम दे रही है यही नहीं वीडियो देखने के लिए करमचारी को बकाइदा अच्छी खासी राशी भी दी जा रही है आराम की नौकली कौन नहीं चाहता है आपने दुनिया भर में कई तरह की नौकरियों के बारे में सुना होगा लेकिन हम आपको एक ऐसी जॉब आफर के बारे में बता रहे हैं जिसके बारे में आपने पहले शायद ही सुना हो दर असल एक कमपनी ने ऐसी एक नौकरी निकाली है जिसमें काम के नाम पर करमचारियों को एडल्ड वीडियोज देखने का काम दिया जाएगा यही नहीं यह कमपनी हर घल्टे वीडियो देखने के लिए करमचारी को पंद्रसो रुपिय भी देगी कमपनी की और से दिया जा रहा ये जॉब आफर सोशल मीडिया पर खूब वाइरल हो रहा है इस अजीब जॉब को लेकर लोगों की दिवानगी का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि सिब दो दिन के अंदर इस जॉब के लिए हजारों की तादात में आवेदन आ गये हैं दस सन अख़बार की रिपोर्ट के मुताबिक कमपनी करमचारीों को एडल्ट वीडियो देखने के साथ थाथ उसका रिव्यू करने का काम दे रही है यानि हर घंटे वीडियो देखकर इन करमचारीों को वीडियो का रिव्यू भी करना होगा आपको जानकर हैरानी होगी कि इसके लिए कमपनी प्रती घंटे पंदो सो रुपय का भुकतान करेगी रिपोर्ट के मुताबिक नोटिफिकेशन आते ही सिर्फ दो दिन के अंदर ही इस नौकरी के लिए 31,000 से ज़्यादा लोगों ने आवेदन कर दिया है रिपोर्ट के अनुसार कमपनी एडल्ट प्रोड़क्ट के रिव्यू उपलब्द करवाती है रिपोर्ट के मुताबिक कमपनी जिस भी करमचारी को इस काम के लिए चुनेगी वो लगातार उसके संपर्क में रहेगी कमपनी वीडियो की टाइमिंग, मेल-फिमेल रेशियो, बालों का कलर, भाशा आदी डेटा का उपलब्द कर एक विस्तित रिपोर्ट बनाएगी इस जॉब के लिए दुनिया का कोई भी आविदन कर सकता है, क्योंकि ये नौकरी कहीं पर भी बैट कर देखी जा सकती है और की जा सकती है, इसके लिए आफिस आने की ज़रूरत नहीं होगी इस नौकरी के लिए 21 साल और इससे ज्यादा का उम्र का भी कोई सक्स अपलाई कर सकता है, कंपनी के हेड कॉंटेंट क्रियेटर एडवीना कायतों के मुताबिक पॉर्नोग्राफी अरबो गवर का इंडस्ट्री है, इस जॉब से चैनित करमचारियों के जरिये उससे कई न लाइक करें, सस्क्राइब करें और बेल आइकन दवाना ना भूलें